तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है। Explain how CO2 is able to control fires. तो जो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो यहाँ पे आग बुझाने में कैसे मदद करती है वो हमें यहाँ पे बताना है। Carbon dioxide used for extinguishing fire can be stored as a liquid at high pressure in cylinders. तो जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस से हम आग बुझाते हैं वो यहाँ पे सिलेंडर में स्टोर करके रखे जाती है लिक्विड फॉर्म में और हाई प्रेशर पे। When release from the cylinders carbon dioxide expands enormously in volume and cools down. तो यहाँ पे होता क्या है, जैसे ही हमने यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे आग बुझाने के लिए खोला, तो वो यहाँ पे क्या होगी, बहुत जल्दी से फैलेगी। तो एक जब वो फैलेगी तो वहाँ पे क्या बनेगी, जैसे कि यहाँ पे एक आग लग रही है, यहाँ पे क्या लग रही है, आग लग रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही हमने यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस डाली तो एक तो यहाँ पे ब्लैंकेट बना देगी, ब्लैंकेट बनाने से यहाँ पे होगा कि जो बाहर से ऑक्सीजन है इसको यहाँ पे नहीं मिल पाएगी, और यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो यहाँ पे ये वाली जो आग है वो बुझ जाएगी। ऊपर से ये क्या करेगा, आग को ठंडा भी करेगा, कूल्स डाउन भी, तो इससे यहाँ पे क्या होगा, आग जल्दी से बुझ जाएगी। In this way carbon dioxide not only forms a blanket around the burning substance, it also cools down the burning substance. एक तो यहाँ पे वो ब्लैंकेट नहीं बनाती है, वो ये नहीं बोला, ये यहाँ पे बोल रहे हैं कि एक तो वो यहाँ पे ब्लैंकेट भी बनाएगी, ऊपर से जो यहाँ पे सबस्टेंस जल रहा है उसको यहाँ पे क्या करेगी, ठंडा भी करेगी। होप आपको ये वाला आंसर भी यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।